कई टीवी शोस में खल नाई का बंग धूम मचाने वाली आक्ट्रिस रक्षंदा खान तो आपको याद की कूंगी रक्षंदा काफी पॉपलर आक्ट्रिस है टीम इंडर्स्ट्री की जुनोंने जसे जसी कोई नहीं क्योंकि सास भी कभी बहुती कसोटी जिन्दगी की नागिन जसे दर्जनों टीवी सीरियल से अपनी अलग पहचान बनाई स्टोर से एक तक अपूर के शोस में नेगिटिव रोल निभा कर एक काई पर उनके गिनती टीवी की सुपर हिट हीरोइन्स में होती थी हाला कि बीते लंबे वक्त से रक्षंदा में किर्दारों में नजर नहीं आ रही और छोटी मोठी किर्दार ही निभा रही है बलगर बात ये है कि अब रक्षंदा कहा है और क्या कर रही है तो आपको बता दे कि रक्षंदा अभी भी टीवी के दुनिया में काफी अक्टिव है इन दिनों वो दंगल टीवी के शो जनम जनम का साथ में नजर आ रही है लेकिन उनके बारे में बहुत सी बाते ऐसी हैं जो आपको भी चौपा देगी आपको भी बताते हैं रक्षंदा से जुड़े पहला रास इरानियन परिवार में हुआ लालन पालन रक्षंदा का जनम 27 सितंबर 1974 को मुंबई में हुआ था उनका जनम और पालन पोशन एक तुर्को इरानियन मुस्लिम परिवार में हुआ था दूसरा दास आपको जयनकर हैरानी होगी कि रक्षंदा खान कामाल की वॉइस इवर आर्टिस्त है वो कई होलिवुड फिल्मों के लिए अवाज भी डब कर चुकी है और आपको जानकर हैरानी होगी कि उन्होंने बड़ी बड़ी होलिवुड फिल्मों में अपनी आवास दी है इसमें दममी, आइरोन मैन, आइरोन मैन 2, मिशन इंपॉसिबल रॉंग नेशन जैसी कई फिल्म में शौमिल है तीसरा दास, मिलते थी नाप की सर्चुरी की सलहा रक्षंदा खान आप जहां भी हैं अपने टैलेंट की दम पर लेकिल शुरुवात में उन्हें काफी मुश्किले उठानी पड़ी करियर की शुरुवात में रक्षंदा खान को नाग की सर्चरी करवानी की सलहा मिलती थी रक्षंदा ने इस बारे में कुछ सल पहले इटाइम्स को इंटर्व्यू में बताया था कि वो मॉडलिंग के दिनों से ही अपनी नाग को लेकर काफी परिशान थी जब वो दो साल की थी तो गिर गई थी और तभी से उनकी नाग की शेट थोड़ी खराप हो पही थी रक्षंदा के मुताबिक जब वो ट्वेंटिस में थी तो कुछ फोटोगफर्स ने उनसे कहा कि एक काम परो नाग की सर्चरी करवा लो बड़ा अच्छा करियर होगा रक्षंदा ने पहले इस पर गौर किया लेकिन बाद में सुचा कि कौन सर्चरी करवाएगा और कौन दो हफ़ते नाग पर प्लास्टिक लगा कर बैठेगा फिर रक्षंदा को धीडे-धीरे अपनी नाग पसंद आने लगी और सर्चरी नही कितनी पसंद की जाती है और आज रक्षंदा एक बड़ी एक्ट्रिस है